यहाँ पे जितने भी साथी जुड़े हुए हैं, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ बैठ जाएं। यहाँ पे आए हुए तमाम साथियों को, जहाँ तक माइक की आवाज़ पहुँच रही है, सभी साथियों को independence day का सेवेंटी सिक्स जो independence day है उसके ग्रीटिंग्स। और जे एन यू एस यू के तरफ से आज ये जो मार्च हमने किया है reclaim azadi, उस मार्च के साथ साथ जब हम बोल रहे हैं reclaim azadi, हम जो एंटी कॉलोनियल स्ट्रगल है उसको याद करने की, उसके साथ उसकी जो हिस्ट्री है, हमारी देश के जो फ्रीडम फाइटर्स मार्टियर्स रहे हैं, इस देश के लिए कुर्बानी दिए हैं, जो ब्रिटिश कॉलोनियल इंपीरियलिज्म के खिलाफ लड़े हैं, उनकी मार्टियरडम को याद करते हुए, और आज के समय पे एक ऐसा कॉन्टेक्स्ट है जहाँ पे हम लोग देख रहे हैं आर एस एस राइट wing जो फोर्सेस है वो जिस तरीके से इतिहास को रीराइट करने की कोशिश कर रहे हैं और कर भी रहे हैं सिस्टमेटिकली, और सिर्फ ये बात आ, कहीं पे एब्स्ट्रैक्ट और वैक्यूम में नहीं हो रहा है। आज के समय पे अगर हम देख रहे हैं कि हिस्ट्री को रीराइट किया जा रहा है तो वो एकदम स्टेट के मदद से, स्ट्रक्चर से, एकदम स्टेट एपरेटस के थ्रू किया जा रहा है। आज के समय पे आज जब हम लोग यहाँ पे इकट्ठा हुए हैं, हम also all the political prisoners उनको याद करेंगे, उनकी जो लड़ाई है freedom of speech, freedom of expression को इस देश के अंदर बचा रखने के लिए, डेमोक्रेसी को इंटैक्ट रखने के लिए हमारे जो साथी है शर्जील, उमर एवं गुलफिसा, तमाम सारे साथी और भी जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स है, मीरान से लेके सब कोई जो आज जेल के अंदर उनको इनकार्सरेट करके रखा गया है, बिना कोई प्रूफ के, बिना कुछ के उनको बार बार जेल के अंदर रखा जा रहा है। और हम कंटिन्यूअसली आज के समय पे भी देख रहे हैं, अगर आप लोग ने बहुत शॉर्ट में रखने की कोशिश करेंगे, रिसेंटली न्यूज़ देखा है तो दो हज़ार तेईस में एक धर्म संसद की बात किया जा रहा है देश के अंदर, जो कॉन्स्टिट्यूशन को रिप्लेस करने की बात कर रहे हैं। आज के देश देश के अंदर जब हम सेवेंटी फाइव इयर्स को ख़त्म कर रहे हैं, हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, वही समय है जहाँ पे राजस्थान के अंदर एक दलित छात्र नौ साल की उम्र, जो पानी का मटका छूने के वजह से दलित होने के कारण उसका जो टीचर है, जो ऑब्वियसली अपर कास्ट से आते हैं, वो उनको पीट के और उसके बाद तेईस दिन के बाद उनका हत्या हो जाती है। तो आज ये रियलिटी है। नाइनटीन फोर्टी सेवन में जो रियलिटी था हमारे देश में, जो हमारे मार्टियर्स थे, जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे, उन्होंने अगर ब्रिटिश कॉलोनियल जो फोर्सेस है उसके खिलाफ लड़ के देश को आज़ाद किया था, इसलिए नहीं आज़ाद किया था कि सिर्फ ब्रिटिश कॉलोनियलिज्म को, इंपीरियलिस्ट फोर्सेस को इस देश के अंदर से ख़त्म करेंगे, लेकिन इस बात के लिए भी आज़ादी मांगी थी कि हमारे देश के अंदर जो लोग होंगे, जिनको सिटीजन्स हम बोलते हैं, हमारे देश के जो आवाम हैं, वो सर ऊंचा करके इस देश के अंदर रह पाएंगे। भगत सिंह जब जेल में उन्होंने अपना नोट लिखा था, उन्होंने भी एग्जैक्टली यही बात बोला था कि सही मायने में azadi तभी azadi होगी इस देश के लिए जब सिर्फ अंग्रेजों की गुलामी से azadi नहीं, लेकिन इस देश के किसान मजदूर जो इस देश को बनाते हैं, उन उन वो लोग अपना सर ऊंचा करके आज इस देश के अंदर जी पाएंगे। लेकिन हमने यही देखा पिछले पचहत्तर साल में कि कई कई तरीके से हमारे देश के इंसानों को, देश के आवाम को किसी ना किसी तरीके से, चाहे वो धर्म के आधार पे हो, कास्ट के आधार पे हो, जेंडर के आधार पे हो, डिस्क्रिमिनेशन, एक्सप्लॉयटेशन फेस करना पड़ा है। और आज भी पचहत्तर साल जब हम याद कर रहे हैं स्ट्रगल को, इस बात को याद करने के साथ साथ अब आने वाले समय में सौ साल में जब ये देश बढ़ रहा है azadi के से तरफ, तो इस बात को भी याद करने की ज़रूरत है कि हम एज अ कंट्री, हम एज सिटीजन्स कहाँ खड़े हैं। As citizens, how are we standing right here after seventy-five years? We need to reflect and also critically examine that as citizens in the coming days, as youth of this country in the coming days, as students of this country, how are we going to reshape and rebuild this country? So uh, आज के J N U S U के इस मार्च के लिए हमारे पास दो स्पीकर्स थे, लेकिन एक अनाउंसमेंट करना है। प्रोफेसर सुचेता महाजन uh, जो आने वाले थे, uh, उनके फैमिली में uh, किसी को कोविड कॉन्ट्रैक्ट हुआ है जिसके कारण वो आइसोलेशन में है और she wanted to join us but she couldn't at the last moment. We have Professor Surajit Mazumder, who is a faculty uh, in C S P, with us uh, to uh, have his words. So we would like to invite uh, Professor Surajit here uh, to speak. Thank you.